हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जिस भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है CRPF. तो CENTRAL RESERVE POLICE FORCE यानी कि CRPF ने बम्पर भर्ती की नोटिफिकेशन जारी कर दी है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं CRPF CONSTABLE की भर्ती होने वाली है जनवरी 2020 में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे CRPF भर्ती के लिए एज लिमिट, क्वालिफिकेशन और अदर डिटेल्स के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में बने रहिए मेरे साथ में एंड तक। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों देख सकते हैं हम आ चुके हैं यहाँ पर वेबसाइट पे। यहाँ लिखा हुआ है CRPF CONSTABLE RECRUITMENT 2020 ऑफलाइन एप्लीकेशन यहाँ पर आपके फिलअप की जाएंगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपको फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके या फिर यहाँ ख़रीद के इसके लिए, और आपके लिए मैं आपको भी एक एड्रेस बताऊंगा, उस पर आपको ये फॉर्म भरना है। तो उसको फॉर्म को फिलअप करने से पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स बता देता हूँ। तो दोस्तों चलिए बताते हैं आपके लिए अभी इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपको क्या क्या जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे दोस्तों नेम ऑफ पोस्ट है कांस्टेबल जनरल ड्यूटी और कांस्टेबल ट्रेड्समैन। तो यहाँ पर दोस्तों कांस्टेबल जनरल ड्यूटी और कांस्टेबल ट्रेड्समैन दोनों ही पदों के लिए CRPF ने रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दी है। और इसमें अभी आप बात कर लेते हैं हु कैन अप्लाई. तो हु कैन अप्लाई में आप देख सकते हैं ऑल इंडिया कैंडिडेट, मतलब इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट्स जो हैं कि वो भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप इंडिया के किसी भी स्टेट से संबंधित हैं और या किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और मेल एंड फीमेल, आप जो भी हैं मेल एंड फीमेल, आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है, इसमें महिला और पुरुष दोनों के लिए ही इस भर्ती के लिए आवेदन CRPF ने मांगे हैं। जॉब लोकेशन होगी दोस्तों यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया। तो जॉब लोकेशन है दोस्तों यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया, मतलब आपकी जो पोस्टिंग होगी ज्वाइनिंग के बाद में वो पूरे इंडिया में कहीं पर भी हो सकती है। तो ये बहुत ही अच्छी है दोस्तों। अभी एग्जाम सेंटर की बात करें तो एग्जाम सेंटर भी ऑल ओवर इंडिया है, एग्जाम भी आपका पूरे इंडिया में कहीं पर भी हो सकता है। और CRPF CONSTABLE RECRUITMENT pay scale, तो अगर हम पे स्केल की बात करें तो यहाँ पे बेसिक पे है यहाँ के 5,200 से 20,000 पर मंथ तक। तो इसके ऊपर आपके लिए फिर आपके अलाउंसेस लगेंगे, तो जिससे आपकी सैलरी करीब 40 से 50,000 पर मंथ के आसपास पहुंच जाएगी। तो ये बहुत ही अच्छी सैलरी दे रही है CRPF. और CRPF मैं आपको बता दूं कि भारत का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है, भारत का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है CRPF. तो ये क्वेश्चन भी है कि भारत का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल कौन सा है, तो भारत का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है दोस्तों CRPF, केंद्रीय रिजर्व पुलिस फ़ोर्स। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं CRPF CONSTABLE भर्ती एज लिमिट। अगर आपकी यहाँ पर एज लिमिट की बात करें तो candidate age limit should be eighteen years to twenty eight years. मतलब यहाँ पे आपकी जो एज लिमिट होगी वो 18 साल से 28 साल के बीच में होना ज़रूरी है। मतलब 18 टू 28 इयर्स होना ज़रूरी है इसके बीच में। Age relaxation S C S T and O B C candidate relaxation as per on government rules regulation. तो यहाँ पर आपको जो एज रिलैक्सेशन है वो भी मिलेगा। एस सी और एस टी कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर पाँच साल का और ओ बी सी कैंडिडेट्स जो हैं उनके लिए यहाँ पर तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। तो एप्लीकेशन फ़ी की बात करें दोस्तों तो एप्लीकेशन फ़ी आपके यहाँ पे कुछ नहीं है, एप्लीकेशन फ़ी आपकी फ्री है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपको इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं देनी है। तो दोस्तों हम इस इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं CRPF RECRUITMENT 2020 की। तो यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस होगा आपका candidate will be selected based on merit list. मतलब आपका यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड होगा, फिजिकल टेस्ट होगा, मेडिकल होगा, उसके बाद में आपका रिटन एग्जाम होगा जिसमें आपका मेरिट लिस्ट बनेगी और उसी के आधार पर आपकी जो है वो सिलेक्शन किया जाएगा। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात यहाँ पर हम कर लेते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो candidate should pass tenth class और मैट्रिकुलेशन और इट्स इक्विवेलेंट। मतलब आपके लिए केवल टेंथ पास ही होना ज़रूरी है। सबसे अच्छी बात इस भर्ती की है कि आपके लिए इस भर्ती में ट्वेल्थ की ज़रूरत नहीं है, ग्रेजुएशन की ज़रूरत नहीं है। आप केवल अगर टेंथ पास हैं यानी कि हाई स्कूल आपने पास किया है, दसवीं क्लास आप पास हैं, तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ हम इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं। Starting date for submission of application, मतलब 9 दिसंबर 2019 से जो एप्लीकेशन जो है सबमिशन शुरू हो गया है। Last date for submission of applications 8 जनवरी 2020 है। मतलब लास्ट डेट इस भर्ती की होगी 8 जनवरी 2020। तो आपको 8 जनवरी 2020 से आप आपका जो नोटिफिकेशन है इस भर्ती के लिए, तो आपको ऑफलाइन ही इसके लिए अप्लाई करना है। तो इसके लिए आप अपना फॉर्म भर के और CRPF के पते पर भेजना है। किस पते पर आपको भेजना है वो एड्रेस मैं आपको अब आगे की वीडियो में बताऊंगा, इसलिए वीडियो को देखते रहें। और दोस्तों अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे ये वीडियो के माध्यम से ये CRPF की जॉब की जो नोटिफिकेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं तक पहुँच सके। तो last date for eastern zone है दोस्तों 28 दिसंबर 2019। मतलब जो ईस्टर्न जोन के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए इसकी लास्ट डेट 28 दिसंबर है। तो अगर आप नहीं जानते हैं कि आप किस जोन से बिलोंग करते हैं तो आप अपनी डिस्ट्रिक्ट और स्टेट का नाम लिख के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, जिससे मैं आपको बता दूंगा कि आप किस जोन से संबंधित हैं। Date of first exam not mention. तो दोस्तों एग्जाम की डेट अभी तक आपको नहीं बताई गई है, जब भी एग्जाम की डेट होगी मैं आपके लिए बता दूंगा। तो अप्लाई मोड होगा दोस्तों आपका ऑफलाइन, जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में पहले भी बता चुका हूं कि आपका जो अप्लाई मोड होगा वो होगा ऑफलाइन। तो आपका एड्रेस है, किस पते पर आपके लिए आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करके पोस्ट करना है, तो एड्रेस है दोस्तों directorate general of central reserve police force CGO। तो आपको इस पते पर आप भेजेंगे अपना एप्लीकेशन फॉर्म।
तो दोस्तों यहाँ पर CRPF की भर्ती के बारे में हमने बात की। ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट कर दिया दोस्तों, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बात की CRPF की बम्पर भर्ती जो 2020 में होने वाली है। 2020 जो है बहुत ही अच्छा ईयर आने वाला है उन युवाओं के लिए जो कि नौकरी की तलाश में है। तो यहाँ पर आपकी केवल योग्यता आपकी दसवीं पास की ज़रूरत है और आप मेल या फीमेल किसी भी कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, एस सी एस टी और इंडिया के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसी अन्य जॉब की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।